हाई अब्रीवन गुड मॉर्निंग और आज नौ तारीक है और नौ तारीक है और हम लोग जब से गांस जाये हुए है तो मेरे छोटा लो बिटा को जादा ही तबीद खराब है और मेरे को तो सर्दी खासी हुआ है तो ठीक है कंट्रोल में है मेरा चलिए हम ठीक है तो मतलब बच्चे भी ठीक है मतलब टाइम से खाना वेगर चाहिए लेकिन उसका तबीद कुछ ज्यादा ही खराब हो गया है तो हम लोग अभी हॉस्पिटल जा रहे है उसको हम लोग दिखा लेते हैं कि मतलब क्या प्रॉब्लम है मेरा भी खासी है तो उसको दिखा लेते हैं आज उसका एक्जाम था तो उसका एक्जाम भी आज हम लोग क्या करें छूट गया एक्जाम वह बहुत ही वीख हो मतलब इक निस उसको फील हो रहा है वो तीन घंटा बैठ भी नहीं पाता तो आज हम बोले कि छोड़ दो मतलब सरी जाने तो जहान मेरा ही कहना है तो एक्जाम अब या जो नहीं दिया हमनों घर में इस सारा जगह से लाइट बहुत ज्यादा आता है तो अभी हम फिलाल जा रहे हैं डॉक्टर के पास मने हॉस्पिटल में दिखाएंगे तो देखते हैं डॉक्टर क्या बोल रहे हैं और घर में किसी की तबियत खराब हो जाती है हम लो कर्टेंस को आज हम निकलवा के दोएंगे बतलब थोड़ा थोड़ा ही करेंगे क्योंकि मेरी भी तबियत ठीक नहीं है बस उसी में काम तो करना है और बस यही सब तो हम लोग हस्पिटल से आ जा रहे हैं तब मिलते हैं आप लोग को बताते हैं कि डॉक्टर क्या बोल रहा क्या अब आए यही पर देखिए मेरा टाइमसर दस बीस हो ही है दिखा देते आपको यह देखिए मेरा घड़ी फास्ट है तो 10-20 हो ही रहा है है हम लोग हस्पिटल से आ जाएंगे उसके बाद आप से मिलते हैं और हम लोग हस्पिटल से आ गए है हम पांच रुप्रा कर प तो सबको हम बता रहे थे कि मतलब जो भी प्रेगनेंट लेडिस थी तो उन्हों को लाइन नहीं लगना था पर्ची नहीं कटवाना था मगर उन्हों को ये उतना मतलब नॉलेज नहीं था तो हम बता रहे थे तो वही हमको लगा कि यहां किसी को रहना चाहिए मतलब हॉस्पीटल में ही बताने के लिए सब बंद करके गए थे तो इसको भूल दे रहा है जा रहे कपड़ा सब जमा करेंगे और सब को धोना है और मेरा भी सर्दी खासी राबक हुआ है अजे सब को भी धोना है